Cement sector पे आज हम चर्चा कर रहे हैं और उसी के ऊपर मेरा सर पहला सवाल यही बनता है कि फ्यूल कॉस्ट समेत सीमेंट कंपनियों की जो लागत है उसमें हमने बड़ा इजाफा होता हुआ दिखा है। पूरे सेक्टर के लिए कितनी बड़ी चिंता है सर, और क्या ये कंपनियां बुरे दौर से बाहर आ गई हैं? अगर नहीं तो कितना और समय लगेगा, कब तक ये बाहर आ सकती हैं?
देखिए, ओवरऑल जो Cement Sector है वो इस समय अभी निगेटिव जोन में है।
हम्म
आपने जैसे पहले भी बताया कि पूरा का पूरा मार्केट ही यहाँ पर निगेटिव जोन में है, तो उसका भी एक इम्पैक्ट है।
हम्म
लेकिन पर्टिकुलर अगर फंडामेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं तो जिस हिसाब से यहाँ पर अभी रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ी है उसका इम्पैक्ट अब इंफ्रास्ट्रक्चर और कंस्ट्रक्शन क्षेत्र में काफ़ी बड़ा देखने को मिल रहा है। जिस तरह से कंपनियों की कॉस्ट यहाँ पर रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ी है, उससे कंपनियाँ उसको अब सर्वाइव या बीट नहीं कर पा रही हैं। यहाँ पर ओवरऑल अगर एक प्रोजेक्ट की बात करें तो लगभग 18 से 20 प्रतिशत से ज़्यादा की कॉस्ट सिर्फ रॉ मटेरियल की वजह से बढ़ी है और सीमेंट कंपनियां उस हिसाब से प्राइसिंग को यहाँ पर नहीं बढ़ा सकती हैं। तो ये बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से अभी Cement Sector यहाँ पर पूरी तरह से जूझ रहा है। और अगर उभरने की बात करें तो ऐसा लगता है कि अभी एक से दो क्वार्टर तक इसको टाइम लगेंगे और आने वाले तीन से छः महीने के बाद ही ये एक अंडरलाइन या फिर ये कहें कि इन्फ्लेशन के बराबर शायद आपको देखने को मिले, लेकिन तब तक अभी ये सेक्टर थोड़ा नेगेटिव जोन में ही रहेगा।
ओके, तो सीमेंट कंपनियों के लिए जो लागत जिस तरह से बढ़ रही है, जिस तरह से इनकी फ्यूल कॉस्ट बढ़ रही है और बाकी रॉ मटेरियल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, उसको नीचे आने में रवि सर हमें बता रहे हैं कि तीन से छः महीने यानी एक से और दो तिमाही का जो समय है वो लगता हुआ दिख सकता है। सर आपने कहा प्राइसिंग की बात इनफैक्ट आपने करी और लागत जिस तरह से बढ़ रही है उसके मुताबिक ना तो मांग बढ़ रही है और ना ही हमने देखा कि कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। यानी कि ये जो सीमेंट कंपनियां हैं एक तरफ उनकी लागत बढ़ रही है और इन कंपनियों के पास प्राइसिंग पावर भी नजर नहीं आ रही है। ये कितनी बड़ी चिंता है सर?
देखिए, चिंता का तो सब्जेक्ट है क्योंकि प्राइसिंग पावर अगर नहीं है तो फिर कंपनी को रेवेन्यू निकाल पाना थोड़ा मुश्किल है।
हम्म
और मैं आपको अगर इस समय थोड़ा सा रॉ मटेरियल के हिसाब से ही दूसरे एसेट की तरफ देखता हूँ, जैसे कि मेटल की प्राइसेस लगभग सत्तर फीसदी से ज़्यादा बढ़ चुकी हैं हाल फिलहाल में।
हम्म
थोड़ा बहुत करेक्शन जरूर देखने को मिला है, लेकिन पूरा कंस्ट्रक्शन जो है इसकी वजह से लगभग तीन से चार महीने बहुत से बड़े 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 प्रोजेक्ट जो हैं उनको डिले किए गए हैं। तो इसकी वजह से भी यहाँ पर Cement Sector का बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा है और आने वाले समय में शायद अभी वो इंपैक्ट थोड़ा सा जारी रहेगा।
हम्म
जैसा आपने जब प्राइसेस इतनी बढ़ जाती हैं तो लोग कंस्ट्रक्शन करना थोड़ा कम कर देते हैं और इसलिए कम कर देते हैं कि रॉ मटेरियल कॉस्ट अगर बढ़ता है तो जो प्रोजेक्ट की एक लागत होती है उसकी कॉस्ट तीस से चालीस प्रतिशत तक बढ़ सकती है और वो फिर अफोर्डेबल नहीं होगा।
ऑब्वियसली हम्म हम्म
तो इसकी वजह से भी यहाँ पर Cement Sector सर्वाइव कर रहा है। और इस समय कंपनियों के पास इन्वेंट्री होने का भी एक इम्पैक्ट है जिसकी वजह से यहाँ पर अभी सीमेंट के प्राइसेस में वो तेजी नहीं देखने को मिल रही है। हालांकि आगे फ्यूचरिस्ट की बात करें तो एक साल और छः महीने के हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर एक बूम दे सकता है और अभी जो कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं, जिस हिसाब से गवर्नमेंट यहाँ पर कंस्ट्रक्शन को जोर दे रही है, उसको देखते हैं तो मुझे लगता है कि आगे आने वाले छः महीने का टाइम यहाँ पर ज़रूर लगेगा।
हम्म। ठीक है, थोड़ा सा समय लग सकता है और जिस तरह से कंपनियां प्राइसेस बढ़ा पाई हैं, जितने भी बढ़ा पाई हैं, उससे जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी कॉस्ट में इजाफा होता है, तो उससे भी कहीं ना कहीं जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है उसके ऊपर असर देखने को मिलता है। एक कंसर्न और है सर प्राइसिंग के साथ साथ जिस तरह से कंपटीशन बढ़ रहा है, हमने देखा कि जिस तरह से अडानी ने इस सेक्टर में एंट्री करी है ACC और अंबुजा को खरीदने के बाद, उसके बाद जो इस सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है अल्ट्राटेक सीमेंट, उसने काफ़ी बड़े क्षमता विस्तार खर्च की घोषणा की है। आ, ये कितनी बड़ी चिंता है सर, जब सामने से जो सबसे बड़ा प्लेयर है वो अपने मार्जिन्स, अपना मार्केट शेयर बचाने के लिए अगर इस तरह का कदम उठाता है तो?
देखिए, इस इन सब चीज़ों से इन्वेस्टर को यहाँ पर और ट्रेडर को काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है और ख़ास तौर से कंज्यूमर को इसका ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
हम्म।
ओवरऑल देखिए, अदानी सेक्टर का पूरा जो सेक्टर है, चाहे वो सीमेंट का हो या पावर का हो, चूँकि उनके पास सफिशिएंट फंड है, कंपनी एक अच्छे से ग्रो कर रही है और इसीलिए वो अपने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रहे हैं और सीमेंट सेक्टर में एक बड़े तरीके से आ रहे हैं।
हम्म।
अब चूँकि यहाँ पर जो एग्जिस्टिंग कंपनीज हैं उनके लिए भी होता है कि वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बड़ा करें, अपने प्रोडक्शन को बढ़ाएं, इस वजह से अल्ट्राटेक ने यहाँ पर अपने निवेश की क्षमता बढ़ाई है और उसका इम्पैक्ट अपने प्रॉफिटेबिलिटी पे वो आगे देखने को मिलेगा।
हम्म।
लेकिन चूंकि अभी यहाँ पर निवेश की क्षमता बढ़ाई है तो उसका एक इम्पैक्ट बुक पे भी देखने को मिलेगा, बैलेंस शीट पे भी उसका इम्पैक्ट होगा, तो आने वाला क्वार्टर इसलिए थोड़ा सा पेनफुल हो सकता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में कंपनी यहाँ पर पैसे डाल रही है उसका फ़ायदा आगे कंपनी को भी मिलेगा और कंज्यूमर को भी इसका फ़ायदा यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा।
चलिए, तो सेक्टर लीडर बड़े निवेश की तैयारी कर रहा है, उसका फ़ायदा उस कंपनी को तो मिलेगा, लेकिन हो सकता है कि जो बाकी सेक्टर की कंपनियां हैं उसके लिए थोड़ा सा एक तिमाही के लिहाज से देखा जाए तो समय जो है वो पेनफुल रहता हुआ दिख सकता है। चौथी तिमाही की अगर हम बात करें सर, आपने क्यू वन की बात करी, चौथी तिमाही के नंबर्स अगर हम देखें तो ज़्यादातर सेक्टर के लिए कमजोरी थे, चाहे वो रॉ मटेरियल प्राइसेस का इंपैक्ट था जिस वजह से मार्जिन टूटे थे, लेकिन एनालिस्ट ये मान रहे हैं, जैसे आपने भी कहा कि तीन से छः महीने का समय लगेगा अभी ये रॉ मटेरियल प्राइसेस नीचे आने में, उनकी जो कॉस्ट जिस तरह से बढ़ रही है, तो क्यू वन यानी कि जो पहली तिमाही जिसमें हम ऑपरेट कर रहे हैं और आने वाली जो दूसरी तिमाही है उसको लेकर किस तरह का आउटलुक आपको नजर आता हुआ दिख रहा है? और ये इसलिए भी सर क्योंकि पिछले साल की जो पहली तिमाही थी, जैसे हम इस तिमाही में हैं, पिछले साल की समान अवधि की बात करें तो वो तिमाही सीमेंट कंपनी के लिए काफ़ी मजबूत रही थी, तो उस लिहाज से देखा जाए तो बेस काफ़ी हाई है और अभी भी जैसे आप कह रहे हैं कि जो सीमेंट की जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है वो कम होती हुई नहीं दिख रही है, तो उस लिहाज से ये वाली तिमाही क्यू वन और क्यू टू जो अगली तिमाही है उसको लेकर आउटलुक कैसा है?
देखिए, इन दोनों तिमाहियों में कंपनियों के एबिटा पे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो पिछले अगर जो लीडर कंपनीज हैं उनके अगर एबिटा मार्जिन को यहाँ पर देखें या कंपनी के रेवेन्यू को देखें तो उसमें दस परसेंट की ग्रोथ एवरेज ऑन देखने को मिली थी, लेकिन अभी जो क्वार्टर टू के रिजल्ट देखने को मिलेंगे उसमें शायद हो सकता है वो पाँच से आठ प्रतिशत ही देखने को मिले।
हम्म
और चूंकि यहाँ पर इनपुट कॉस्ट काफ़ी बढ़ रहा है तो उसकी वजह से भी एक इम्पैक्ट होगा। तो आने वाले नंबर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सेक्टर को नहीं देंगे, लेकिन इन केस अगर यहाँ पर गवर्नमेंट कुछ ऐसा हेल्प करती है, सब्सिडी के लिए हेल्प करती है, या फिर ऐसा हो कि रॉ मटेरियल कॉस्ट पे कोई एक्शन लेकर गवर्नमेंट रॉ मटेरियल कॉस्ट को अगर कम ले जाती है तो कंपनी को यहाँ पर फायदा देखने को मिल सकता है।
हम्म
तो दो से तीन महीना जो है वो अगर आप Cement Sector पे निवेश कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं रखिए कि आपको पॉजिटिव रिटर्न मिलेंगे, लेकिन इन कंपनियों में कई कंपनियां डिविडेंड अच्छा देती हैं, उसका फ़ायदा भी यहाँ पर देखने को मिलता है। तो मुझे लगता है कि आप लॉन्ग टर्म निवेश की रणनीति अगर बनाते हैं तो आपके एक्यूमुलेशन के लिए ज़्यादा अच्छा है।
हम्म। चलिए, मेरा इनफैक्ट अगला सवाल यही था सर, आपने छोटी अवधि और लंबी अवधि में जिस तरह से ये बाइफरकेट किया है पूरे सेक्टर में, Cement Sector में जो निवेश की बात है, ज़्यादातर सीमेंट कंपनियां हम देख रहे हैं जितनी भी चैलेंजेस की हमने पूरी बात करी, चाहे वो प्राइसिंग पावर नहीं है, चाहे कंपटीशन बढ़ रहा है, चाहे इनकी जो लागत है वो बढ़ रही है, उस वजह से हमने देखा है कि जो ज़्यादातर सीमेंट स्टॉक्स हैं वो 52 वीक लो के आसपास ही ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। क्या ये इनको एक्यूमुलेट करने का सही समय है? एक डिविडेंड का फैक्टर भी आपने बताया, अगर हाँ तो किन शेयरों को खरीदा जा सकता है, उनके नाम बताइए। अगर नहीं तो फिर एक निवेशक को कितना इंतजार करना चाहिए और किन बातों का इंतजार करना चाहिए अगर वो Cement Sector पे ही निवेश करना चाहता है तो?
संदीप जी, आपकी अच्छी बात यह है कि आप इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे सवाल पूछ लेते हैं। <laughs> इस समय सबसे इंपॉर्टेंट देखिए ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट पे फोकस रहा है और सबसे बड़ा फंड गवर्नमेंट ने बजट में अलॉट किया है, तो इसका मतलब है कि आगे इंफ्रास्ट्रक्चर और रियल एस्टेट का डेवलपमेंट तो होता रहेगा। अब इन सेक्टर की कंपनीज अभी यहाँ पर जरूर थोड़ा सा जूझ रही हैं, लेकिन आपको मैं एक सिंपल रणनीति बताता हूँ। टॉप कंपनीज, टॉप थ्री कंपनीज में अपना निवेश जरूर रखिए। 52 वीक लो पे हैं, कंपनी कंसोलिडेशन मोड में है, तो आपके लिए एक अच्छा है कि आप अपने पोर्टफोलियो का कम से कम आठ से दस प्रतिशत हिस्सा इन कंपनियों में डाल के रखिए, यानी Cement Sector में डाल के रखिए। मैं हमेशा आपको कहता हूं कि पोर्टफोलियो बनाइए, हर सेक्टर को इन्वॉल्व करिए, लेकिन आज Cement Sector की चर्चा हो रही तो आपको आठ से दस प्रतिशत का निवेश Cement Sector में यहां पर रखना है।
ठीक है।
अब तीन कंपनीज यहां पर आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर लीजिए। पहला है Ambuja Cement, दूसरा है ACC. हाल फिलहाल में इन दोनों कंपनीज में न्यूज़ के चलते इन्वेस्टर को मौका भी दिया रिटर्न कमाने का, और साथ ही अल्ट्राटेक सीमेंट।
हम्म।
तो तीन मेजर कंपनीज और आपका निवेश आठ से दस प्रतिशत के बीच इन कंपनीज में होना चाहिए आपके पोर्टफोलियो का। पोर्टफोलियो का मतलब है कि आप अगर सौ रुपए मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो आठ से दस रुपए का निवेश इस सेक्टर पे कर सकते हैं।
तो आठ से दस रुपए का निवेश आप Cement Sector पे कर सकते हैं। और तीन नाम लंबी अवधि के लिए रवि सर हमें सुझा रहे हैं। एक तो ACC अंबुजा जो कि अब अडानी समूह की कंपनियां हो चुकी हैं, पहले ये होलसिम का पार्ट था, और तीसरा नाम है अल्ट्राटेक जो कि सेक्टर लीडर है, जिसने अभी हाल फिलहाल अपने जो और निवेश करने की जो घोषणा है वो की है।
इन तीन स्टॉक्स में आप चाहें तो लंबी अवधि के निवेश के लिए उतर सकते हैं। लेकिन फिर से बता दें, ध्यान रखें कि आपका पोर्टफोलियो, अगर आप सौ रुपये का पोर्टफोलियो बना रहे हैं तो उससे आठ से दस रुपये का ही निवेश आपको केवल Cement Sector में करके चलना है।